किसान मोर्चा के प्रदेश उपाध्यक्ष संजीव कुमार यादव ने पटना सिटी के जल्ला सहित अन्य पंचायतों में वर्षा से खेती को हुए नुकसान का निरीक्षण करते हुए चिंता व्यक्त की है और सरकार से अपील की है कि किसानों को नुकसान का मुआवजा दिया जाए। उन्होंने खेतों में जाकर देखा कि भारी वर्षा से पालक, गोभी, चुकंदर और धान की फसल चौपट हो गई है। धान की फसल में लगे दाने झड़ गए हैं। गिरी हुई फसल के दाने काले पड़ने लगे हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद सदस्य तथा भाजपा किसान मोर्चा प्रदेश उपाध्यक्ष श्री यादव ने बताया कि जल्ला सहित 20 पंचायतों में लगभग 3000 हेक्टेयर में फसल बर्बाद होने का अनुमान है। उन्होंने कहा है कि केंद्र सरकार ने नए मानदंड के अनुसार किसानों के फसल नुकसान होने पर पचासी सौ रुपये प्रति हेक्टेयर मुआवजा का प्रावधान है। क्षति आकलन कर यथाशीघ्र सहायता प्रदान की जानी चाहिए। उन्होंने कहा कि जिला कृषि पदाधिकारी एवं प्रखंड कृषि पदाधिकारी को जल्ला और राज्य के अन्य क्षेत्रों का दौरा कर मुआवजा राशि का भुगतान तुरंत करना चाहिए। इस मौके पर जल्ला किसान मोर्चा मंडल अध्यक्ष सीताराम मेहता सहित अन्य किसान भी मौजूद थे।
हथिया नक्षत्र के कारण जो लगातार मूसलाधार वर्षा रविवार, सोमवार, मंगलवार को हुआ है, जिसके कारण जितना भी किसानी बेल्ट है, चाहे फतुहा का जल्ला क्षेत्र हो या खोखना हो या डुमरी पंचायत हो, सुल्तानपुर हो, उधर अरवल हो, हर आज सुबह ही से हम लोग हर जगह घूमते हुए चले आ रहे हैं और एक आकलन कर रहे हैं कि कितना अपना किसान मजदूर का खेती बर्बाद हुआ है। ये बहुत ही चिंता का विषय है और इस पानी से किसानों का कमर टूट गया है। जहां एक तरफ साग सब्जी चुकंदर डूबता हुआ दिखाई पड़ रहा है, वहीं पर देख लीजिए धान जो लगा हुआ था वो सब धान जो है झुक गया, उसका फसल जो है सब नीचे गिर गया है, पेड़ सूख गया है और यहाँ तक कि धान का जो फसल है, दाना है, वो काला पड़ने लगा है, धान खखरी होने लगा है। लगातार किसानों की इधर कई एक वर्षों से अतिवृष्टि, अनावृष्टि, न जाने कौन कौन से प्राकृतिक विपदा के कारण किसान बेहाल हो गए हैं और कर्ज बोझ के तले दबते चले जा रहे हैं। आज हम लोग किसान मोर्चा भारतीय जनता पार्टी की ओर से सभी प्रतिनिधि मंडल हम लोग आकलन कर रहे हैं और कृषि विभाग में जो बैठे हुए पदाधिकारी हैं ये वीडियो भी बना रहे हैं और ये लिखा पढ़ी करके सभी पंचायत में लगभग हम समझते हैं कि फतुहा क्षेत्र में लगभग चार हजार हेक्टेयर का नुकसान हुआ है।
THE HD NEWS के लिए पटना सिटी से अनिल कुमार की यह खास रिपोर्ट।